Elon Musk, जिनका मानना है कि अभी भी मंगल ग्रह में इंसानों की कॉलोनी बनाया जा सकता है, और यहाँ तक कि Elon Musk ने यह भी प्लानिंग बना लिया है कि आने वाले 20 से 25 साल के अंदर मैं इंसानों को मंगल ग्रह तक पहुँचा कर ही रहूँगा और मंगल ग्रह में इंसानों की एक बहुत बड़ी कॉलोनी भी बना दूँगा जिससे कि इंसान मंगल ग्रह में भी रह सकते हैं। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि जिस प्लेनेट में हम इंसान सांस तक नहीं ले सकते हैं, उस प्लेनेट में हम इंसान अपना कॉलोनी बनाकर सर्वाइव कैसे करेंगे? यहाँ तक कि अगर हम इंसान मंगल ग्रह में जाते हैं तो हम लोग कुछ सेकंड के अंदर गुब्बारे की तरह फट जाएँगे। लेकिन ऐसा तो है नहीं कि साइंटिस्ट इन सभी प्रॉब्लम्स के बारे में नहीं जानते हैं। साइंटिस्ट इन सभी प्रॉब्लम को हम लोगों से अच्छे तरीके से जानते हैं और इन सभी चीजों के बारे में जानते हुए भी साइंटिस्ट Mars को कॉलोनाइज करने की प्लानिंग भी कर रहे हैं। और इस वीडियो में हम लोग ये जानने वाले हैं कि जिस प्लेनेट में ऑक्सीजन का लेवल इतना डाउन है कि हम लोग खुले में सांस तक नहीं ले सकते हैं, तो फिर साइंटिस्ट यहाँ जाने की प्लानिंग क्यों कर रहे हैं? सो आखिरकार साइंटिस्ट इस बंजर से दिखने वाले प्लेनेट को हरा भरा कैसे बनाएंगे और इसके अलावा साइंटिस्ट Mars को कॉलोनाइज करना ही क्यों चाहते हैं, जबकि हमारा पृथ्वी हैबिटेबल है और हम लोग अपने पृथ्वी में रह सकते हैं, तो फिर आखिर साइंटिस्ट Mars के पीछे क्यों लगे हुए हैं? और यहाँ तक कि Elon Musk ने यह भी कह दिया था कि अगर मंगल ग्रह में काफी सारा परमाणु बम गिरा दिया जाए तो मंगल ग्रह को फिर से रहने लायक बनाया जा सकता है। लेकिन वेट, कहीं Elon Musk पागल तो नहीं हो गया है? क्योंकि परमाणु बम गिराने से सिर्फ तबाही होता है, ना कि किसी दूसरे प्लेनेट को हैबिटेबल बनाया जा सकता है। लेकिन एक्चुअल में रियलिटी इससे काफी डिफरेंट है और अगर आप इन सभी चीजों के बारे में जानना चाहते हो तो आप इस वीडियो को लास्ट तक देखना। सो चलो वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। सबसे पहले हम लोग ये जान लेते हैं कि आखिरकार हमारे इलॉन भैया और अदर स्पेस एजेंसी मंगल ग्रह के पीछे हाथ धोकर क्यों पड़े हुए हैं। हमारे सोलर सिस्टम में और भी काफी सारे प्लेनेट है, उन प्लेनेट को हैबिटेबल बनाने की प्लानिंग क्यों नहीं की जा रही है। हमारे सोलर सिस्टम में टोटल आठ प्लेनेट है, जिनमें से मरकरी और वीनस सूर्य के सबसे नजदीक है और इसी वजह से यहाँ का टेम्परेचर 400 डिग्री सेल्सियस से भी ज्यादा तक पहुंच जाता है। और इन प्लेनेट्स में चौबीसों घंटे सन से रिलीज होने वाले खतरनाक किरणें पड़ते रहते हैं। यहाँ पे इंसानों के सर्वाइव करने की बात तो छोड़ो, यहाँ पे इंसानों को मिशन के लिए भेजना भी हमारे लिए खतरनाक है। और अब बचे Mars, Jupiter, Saturn, Uranus and Neptune, जिनमें से ये चार प्लेनेट गैसियस प्लेनेट है, यानी कि इन प्लेनेट्स का कोई सरफेस ही नहीं है। अगर यहाँ पे कोई स्पेसक्राफ्ट लैंड करता है तो डायरेक्ट ये इस प्लेनेट के कोर तक पहुंच जाएगा, इसका कोई सरफेस ही नहीं है, जिसके वजह से यहाँ लैंड करना इम्पॉसिबल है। और अब हमारे सोलर सिस्टम में बचा एक प्लेनेट जो कि Mars है और इसी के पीछे पूरी साइंटिस्ट कम्युनिटी हाथ धोकर लगे हुए हैं।
मारो हमको, मारो हमको, जिंदा मत छोड़ो सालो।
और यही हमारे सोलर सिस्टम में एक लौता और दुलारा प्लेनेट है जिसे साइंटिस्ट हैबिटेबल बना सकते हैं। देखो, Elon Musk का जो दिमाग है ना, वो कभी शांत नहीं रहता। एलोन भैया के दिमाग में हमेशा कुछ ना कुछ चलते रहता है। और 2020 में इन्होंने ऑफिशियली तरीके से ये अनाउंसमेंट किया था कि मंगल ग्रह में 2050 तक एक मिलियन लोगों को मैं ले जाकर रहूंगा। पता नहीं एलोन भैया के दिमाग में कौन सा केमिकल लोचा होते रहता है जिससे वो कभी भी कहीं भी चलने के लिए तैयार हो जाते हैं। Jokes apart guys, Elon Musk ऐसे तो है नहीं कि एक सुबह उठे और डायरेक्ट बोले चलो मंगल ग्रह पे सभी चलो।
Elon Musk मंगल ग्रह में जाने की पूरी प्लानिंग भी कर चुके हैं और इन्होंने ट्वीट करके ये भी बताया है कि मंगल ग्रह में इंसानों को ले जाने के लिए 1000 स्टारशिप रॉकेट को बनाया जा रहा है। बट ये सभी चीजें सुनने में जितना आसान लग रहा है, एक्चुअल में उतना आसान है नहीं। इस मिशन को कंप्लीट करने के लिए बिलियन एंड ट्रिलियन डॉलर का खर्चा लगेगा और इस खर्चा को पूरा करने के लिए गवर्नमेंट और प्राइवेट कंपनीज को भी आगे आना पड़ेगा। हालांकि कुछ हद तक पैसे के प्रॉब्लम को सॉल्व किया जा सकता है, लेकिन मंगल ग्रह में जो प्रॉब्लम है उसे कैसे सॉल्व किया जाएगा? यानी कि जिस प्रकार से हम इंसान पृथ्वी में रहते हैं, हम इंसानों के सांस लेने के लिए पृथ्वी में पर्याप्त मात्रा में ऑक्सीजन मौजूद है, हमारा पृथ्वी का ग्रेविटी भी उतना ही है जिससे कि हम इंसान यहाँ पे सर्वाइव कर सकते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, हमारे पृथ्वी का खुद का मैग्नेटिक फील्ड है जो सूर्य से आने वाले खतरनाक किरणों से हमें बचाता है। और अगर हम लोग मंगल ग्रह की बात करें तो मंगल ग्रह कुछ मामले में हमारे लिए हैबिटेबल है, बट कुछ मामले में हमारे लिए ये काफी डेंजरस है। भले ही मंगल ग्रह में पानी हो, ऑक्सीजन हो और मंगल ग्रह का खुद का वातावरण है, फिर भी ये हमारे लिए हैबिटेबल नहीं है। जब वैज्ञानिकों ने ये पता लगाया था कि मंगल ग्रह में पानी मौजूद है और मंगल ग्रह का अपना खुद का वातावरण है, तो वैज्ञानिकों को ये पूरा विश्वास हो गया था कि मंगल ग्रह में इंसान बिना कोई दिक्कत के सर्वाइव कर सकता है। बट वैज्ञानिकों को धीरे धीरे ये पता लगने लगा कि मंगल ग्रह में जो वाटर मौजूद है वो आइस के रूप में मौजूद है और मंगल ग्रह में जो एटमोस्फेयर है वो काफी थिक है। और अगर हम लोग इसका कंपेयर पृथ्वी से करें तो पृथ्वी के कंपेयर में इसका एटमोस्फेयर मात्र एक परसेंट है और इसी की वजह से मंगल ग्रह का दिन का टेम्परेचर भी माइनस तिरपन डिग्री सेल्सियस रहता है। और जब मंगल ग्रह में और भी ज्यादा research किया गया तो ये मालूम पड़ा कि मंगल ग्रह का अपना खुद का कोई मैग्नेटिक फील्ड ही नहीं है। जैसे कि मैंने आपको कुछ देर पहले ही बताया कि मैग्नेटिक फील्ड हमें डेंजरस रे से बचाता है और अगर Mars का कोई मैग्नेटिक फील्ड ही नहीं होगा तो डेंजरस रे से हमें कौन बचाएगा। और मंगल ग्रह में चौबीसों घंटे कॉस्मिक रेडिएशन पड़ते रहता है, जिसके वजह से हम इंसान यहाँ पे सर्वाइव नहीं कर सकते हैं। और अगर साइंटिस्ट इन सभी चीजों को इग्नोर करते हुए किसी इंसान को बिना कोई सेफ्टी के मंगल ग्रह में भेज भी देते हैं तो वो कुछ ही सेकंड तक जीवित रह पाएगा। यानी कि अगर कोई इंसान मंगल ग्रह में जाता है तो उसका मरना पक्का है। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि अगर मंगल ग्रह हैबिटेबल नहीं है तो फिर साइंटिस्ट इसके पीछे क्यों पड़े हुए हैं? क्या साइंटिस्ट इस प्लेनेट को हैबिटेबल बना सकते हैं? तो यह कह पाना काफी मुश्किल है कि साइंटिस्ट Mars को कॉलोनाइज कर पाएंगे या फिर नहीं। लेकिन हाँ, साइंटिस्ट दिन रात mars colonization के ऊपर research कर रहे हैं ताकि जल्दी से जल्दी Mars में कॉलोनी बनाया जा सके। हालांकि साइंटिस्टों को अभी तक ऐसा कोई सोल्यूशन नहीं मिला है जिससे कि हम लोग Mars को हैबिटेबल बना सके। Elon Musk ने एक बार ये कहा था कि अगर हम लोग मंगल ग्रह के दोनों ध्रुवों में परमाणु बम गिरा दे तो इसके वजह से काफी ज्यादा कार्बन डाइऑक्साइड रिलीज होगा और पोल्स में मौजूद वाटर जो कि आइस के रूप में मौजूद है वो हीट की वजह से मेल्ट हो जाएंगे और धीरे धीरे ग्रीन हाउस इफेक्ट स्टार्ट हो जाएगा। और ये अनुमान लगाया जा रहा है कि ग्रीन हाउस इफेक्ट की वजह से Mars प्लेनेट हैबिटेबल हो जाएगा। और अगर ऐसा बात है तो साइंटिस्ट Mars के दोनों पोल्स पे परमाणु बम क्यों नहीं गिरा रहे हैं? तो बहुत ज्यादा चांस है कि ये आइडिया वर्क ना करे, क्योंकि साइंटिस्टों को इसके ऊपर बहुत सारे फॉल्ट दिखाई दे रहे हैं। और अगर हम लोग मंगल ग्रह में परमाणु बम गिराते हैं तो इससे रिलीज हुए रेडिएशन मंगल ग्रह में हजारों सालों तक रह सकता है। लेकिन सोचने वाली बात यह है कि आखिर साइंटिस्ट मंगल ग्रह में जाना ही क्यों चाहते हैं? हमारा पृथ्वी हैबिटेबल है और हम यहाँ पे रह सकते हैं, बट ये हमारा मानना है, साइंटिस्टों का मानना नहीं है।
साइंटिस्टों का ये मानना है कि पृथ्वी का पॉपुलेशन धीरे धीरे इंक्रीज हो रहा है और एक टाइम आने के बाद पृथ्वी का पॉपुलेशन इतना ज्यादा इंक्रीज होगा कि यहाँ पे एक मास एक्सटिंक्शन भी हो सकता है। और इसी सोल्यूशन के लिए साइंटिस्ट एक बैकअप प्लेनेट को हैबिटेबल बनाने जा रहे हैं और इस पर अभी काफी सारा research भी चल रहा है। इन सभी प्रॉब्लम का सोल्यूशन भी ढूंढा जा रहा है ताकि हम लोग इन सभी चीजों को बाईपास कर सके। हालांकि अगर हम लोग मौजूदा टेक्नोलॉजी की बात करें तो मौजूदा टेक्नोलॉजी के हिसाब से मंगल ग्रह को हैबिटेबल बनाना हमारे लिए पॉसिबल है। वैसे आपको क्या लगता है, एलोन भैया 2050 तक एक मिलियन लोगों को मंगल ग्रह में बसा चुके होंगे? आप अपना राय हमें comment बॉक्स में जरूर दे और अगर आप ऐसे वीडियो देखना चाहते हो तो हमारे वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर ले। मैं फ्यूचर में ऐसे ही अमेजिंग वीडियो लाता रहूंगा। सो मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।